मनीश जी दिल्ली से रादे रादे महाराजी आपके चरणों में कोटी-कोटी परणाम महाराश्री परिवार के समंदों के प्रति अत्यादिक मोह और जम्मेदारियां इसके साथ भागवतिक चेश्टा मन में बहुत भहे पैदा करती है कि अग्यान में ही तो भय है मोह अग्यान ही तो है सरीर शमंद में सने होना इतने दोस्की बात नहीं है जितना अग्यान युक्त हो करा सक्त होना है क्योंकि जब भगवान भी आउतार लेते हैं तो पिता को पिता कहते हैं मा को मा कहते हैं बहन को बहन कहते हैं अर्थात भगवान भी आउतार लेते तो शनेशंबंधों का अधर करते ना प्रातकाल उठके रगणाथा, मात्पिता, गुरु नावई माता भात्र प्रेम, पत्नी प्रेम, पुत्र प्रेम, राज्य प्रेम यह सब भगवान ने आउतार लिके दिखाया भै भै तो अज्यान का लक्षान है अविद्या का लक्षान है दोश में भै होता है कोई भी क्रिया हो या चिंतान हो जो दोश युक्त होगी उसे में भै आएगा नहीं भै नहीं आएगा तो काम, क्रोध, लोब, मोह, मद, मतसर ये च्छे दोस कहे गए हैं इन में से एक भी द प्रोश होगा तो फिर भयाएगा दुख होगा परिशानियां लगेंगी और मोह के कारण ही तो हमारी दुर्गती हुई है और मोह जब तक है तो परमार्थ क्या है समझें में नहीं आएगा मोह गए बिनुरामपद होई नद्रड अनुराग ये मोह बहुत बिचित्र है मोह में फस करके हमाचे पापा चरन होते हैं हमारे परिवार को सुख मिले चाय किसी के परिवार को उजाड़ना पड़े हमारा परिवार सुख है मोह ही तो करवा रहा है मोह में इपापो नहीं लगते है मोह ही नरक पहुचा देता है तो सत्संग के द्वारा विवेक होता है और विवेक के द्वारा मोह का नास होता है पिन सत्संग विवेक न होई और राम कृपा भी नुश्वलब न सोई और होए विवेक तो मोह ब्रह्म भागा सिद्धान्थ है तो स्त्संग सुनो, नाम जब करो, भगवान से प्रारफाना करो, तीरन हुवत है कि हे भगवान, मेरे मोह का नास करके मेरे हिर्दय में शुद्ध ज्द ग्янन-P्रकाशित करो, जहां ग्यान-P्रकाशित करेंगे, तो फिर हमें समझने आ जाएगा कि कि हमारा गलत मोह था, शब में मेरे प्रभू है इस भाव से किसी से भी प्रीति करो कोई बंदन कारक में लेकिन भगवत भाव हो बात समझ न इसमें चालवाजी नहीं चलेगी बाणी से भगवत भाव की बारता करो अंदर से मुआ सकतो तो चिला पड़ोगे रो पड़ोगे फिर माया परास्त कर द पूजा करो बार माता पिता परिवार अति थी अन्य लोगों से द्रो करो ऐसे सब्द बोलो कि उनका हर्दय चली नहीं हो जाए ऐसे आचरन करो कि दूसरे तो बोले वह पूजा ऐसी है जैसे राख में किया हुआ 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 भगवान स्वयम कहते हैं सब के हर्दय मंदिर म तो उनकी पत्नी ताहरा जी बहुत विलाप कर रहे थी और ऐसा कुछ विलाप में था कि हमने कोई अपराद तो किया नहीं जो मुझे ये दुरभाग देखना पड़ा कि मेरे पती मैंने क्या प्रभुन से यही बोले थे कि तुम अपने पती को जानती हो क्या तुमने पती क देह को पती माना हो तो तुमारे आगे है पांच बॉतिक जो पती अंदर था उसको तो तुम जाना नहीं और जिसे जाना नहीं वो चला गया तो उसके लिए रोना क्या वह जानते हैं तो हमारी प्रीथी नहीं तो रोना बनता ही नहीं अब हम जिसको जानते हो आगे पड़ है 5 वह 10 शरीर रही हो तो तुमारे सामने रोने की सब्सक्राइब रही हो तो नहीं रही कि कि प्यार करते है फ debates इसका मतलब हम कहीं न कहीं प्रभु से तो फिर आपका कल्यान हो जाएंगे जिनको प्यार कर रहे हो कर प्रभु को ही रहे हो क्योंकि प्रभु अंतर द्यान में तो सरीर का कोई महत्तों नहीं रखते उसको नस्ट कर देते मिट्टी में गार देते हैं जल प्रवा करते हैं या अगनी में जला देते हैं तो हम जिन प्रभु को अंजाने में प्यार कर रहे थे अगर हम जानकर प्यार करें तो हमारा कल्यान हो जाए बस इतनी बात है सारे चराचर जगत में वही पावर्स भगवान ही सबके हर्दय में ह भाई में भगवान, बहन में भगवान, मा में भगवान, पिता में भगवान, अभी बगती बन जाएगी। तो फिर परमार्थ का रहा से प्रकासित हो जाएगा अब अपने मन की बात मानने पर तो बहुत दुष्ट है पकी बात है मन जैसा दुस्मन आद तक कोई पैदा ने हुआ बहुत बड़ा दुस्मन है